नाक में सूखापन कोई जिंता का कारण नहीं है लेकिन यह आपके लिए आनिकारत साबित हो सकता है। सूखी नाक कई तरह के स्वास्त जोखिम पैदा कर सकती है। इसके कारण साइनिस की समस्या हो सकती है या फिर आपको सरदर्द की परिशानी होने की संभाव नहीं हो सकती है। बता दें कि यह समस्या खासकर गर्मियों में देखने को मिलती है। आईए आपको बताते हैं कि नाक में सूखापन कैसे दूर किया जा सकता है। सूखी नाग की समस्य अक्सर पानी की कमी से भी हो सकती है, गर्मी में अक्सर शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिससे नाग में सूखा बना जाता है। ऐसे में पानी पीना ज़रूरी है, भरपोर मातरा में पानी पीए और इस तरह की समस्याओं से बचे रहें। स्टीम ट्रीटमेंट भी सूखी नाग से राहत देने में आपके मदद कर सकता है। स्टीम लेने के लिए आप स्टीम स्टीमर्थ से ले सकते हैं या फिर किसी बड़े बर्तल में पानी करम करके भाब ले सकते हैं। नाक में नारियल का तेल लगाने से सूखा पंदूर होता है और कोशिकाओं के बीच के अंतराल को भर कर दर्द दूर करने में मद मिलती है बतादे कि बादाम का तेल भी नाग के सुखेपन को दूर करने का एक शानदार उपा है तो बादाम का तेल लगाने से कई तरह की समस्य दूर की जा सकती है लेकिन आप चाहें तो बादाम के तेल में अलोवेरा जेल मिक्स करके लगा सकते हैं